प्रारंबिक श्लोको जेने कई शकाई तेमा पार्वतीना तपनो प्रथम तबक्को जेने सादू तप केवामा आवे शे तेनू वन्रान चे पार्वती ज्यारे तपनो नीणई करेशे त्यारे पित्रु ग्रुना तमाम श्रुंगारोंनो त्याक करेशे काली दासे बहुज सुन्दर औने भाववाही शैलीमा आशलोकोंनो वर्णन करिशे पोताना रेश्मी वस्त्रों नो त्याक करी अने पार्वती पूते वलकल वस्त्रों धारन करे छे पोताना रेश्मी सुन्दर केश कलापनी जटाओ बांधी दे छे कंदु क्रीडा करवामा जे हाथ मगन हता ते हाथ मा रुद्राक्षनी मालाओ धारन करे छे आनो सुन्दर उदाहरन रूप श्लोप आपने प्रतिकात्म क्रीते अहीं समझिये कालिदासे पांचमा सर्गना आश्लोक मा कहुँ छे महारह शैया परिवर्तन चुतेही स्वकेश पुष्पे रपीवास्मदूयते अशेत सा बाहु लतोप धाईनी निवे दुशी स्थंडिल एव केवले अत्यंत किम्ती बिछाना उपर आलोडता खरी पडेला पोताना वालमा गुथेला पुष्पो थी पन जेने पीडा थती हती ते पार्वती मात्र जमीन उपरज बेशती अने पोताना सुकोमल हाथनू ओशिकु बनावी अने सुई जती मित्रो आश्लोक द्वारा पन आपने खबर पड़े छे के पार्वती जे अनन्य अईश्वर्य अने सम्रुद्धिमा राजती अती जेना पिता हिमालै अने मेनानी निश्रामा ते तमाम प्रकारना सात्वीक सुख सम्रुद्धि भोगवती हती ते तमामनो त्याक करी अने एक रुशीनी जेम पोते वालनी जटाओ बांधी कंदोराना स्थाने वालना स्थाने जटाओ बांधी अने वलकल वस्त्रो धारन करी अने आकरी तपश्चर्या माटे पोतानी जातने प्रवृत्त करे छे आपने अत्यारना सांप्रत समयना संजोगोनो अनुबंद जोडीने तपश्चर्या करवाने माटे खदाच आपड़ा आवा दैहीक शुंगारोनो त्याग न करी शके पन पोताना मनने संकल्प सिद्धी माटे अडग अने कृत निश्चयी करिये एम चोक्कस आपने आमाथी बोध प्राप्त करवो जोईए अही मित्रो एव जणाय छे के पार्वतिना साधा तपमापन श्रीमद भगवत गिताये वर्ण वेला स्थित प्रग्णना लक्षणों चरितार्थ थता जोई शकाय छे स्थित प्रग्णना जे लक्षणों भगवत गितामा वर्ण वेला छे सुखमा के दुखमा निंदा के स्तुतीमा जय के पराजयमा मान समान अनुभव करे छे पार्वती जे पोते साधू तप करे छे आने पछी उग्र तप करे छे क्यारे फरियादनों एक सुर के पोतानी जाते लिधेला संकल्प सिद्धी माटेना निंड़ाय तरफ थी डगमगी जती न थी एटले के आपने अई जोई शक्ये के पार्वती नी दोला चल चित्त व्रुत्ती थती न थी पोते जेपन निणाय तप माटे लिधो छे, तेना माटे जेपन आकरा निणायों, शारीरिक स्थितियों, एने प्रतिकुल परिस्थितियोंनों सामनों करे छे, तेमा ते अडगज रहे छे. पार्वतीनों जे तपनों बीजो तबको छे मित्रों, तेने आपने उग्रतप तरिखे उळखिये शके. हाँ उग्रतप मा मुख्य छे, पंचागनी तप, चारे बाजुए अग्नीने सलकतो राखी, तेनी वच्चे बेसीने, ते सूरियने अनिमेश नयने निहालया करती. अहीं कालिदास कहे छे, निकाम तप्ता, विविधेन वन्निना, नभश्चरेने नधन संब्रुतेन सा, तपात्यये वारी भी रक्षिता, नवेर भुवा, सहोष मानम मुच्य दुद्वगम. अर्थात, अवकाश मा फर्ता सूरियनी अने इंधननी आग, एम जुदा जुदा अग्नी थी, अत्यंत तपी गयली ते पार्वती, उनालो पुरो थता, वरसादना ताजा पाणी नो छंकाव थता, उचे फेलाती वराल, पृत्वीनी साथे कडवा लागी. अन्ते पोताना तपनी पराकाश्ठा रूपे पार्वती ये जे वरुक्षपर्थी पड़ेला पांदडा हता, जेने अपने खरी पड़ेला पांदडा कईये, तेनो पन त्याग कर्यो, अने पार्वती अपनाना नामे प्रसिद्ध थाई. तेने वर्णवता कालिदास कहे छे, स्वयम विशिन द्रुमपण व्रुत्तिता, पराही काश्ठा, तपस सस्त्या पुनह, तद अहश्वयाया कर्ण मतह प्रियम्वदा, वदंत्या पर्णेती च ताम पुरोविग. अर्थात, आपो आप खरी पडेला, ब्रुक्षना पांदडा पर निर्वाह चलावो, एतो तपनी पराकाश्ठा रुपे गणवामा आवे छे, परन्तु पार्वती एतो ते पन छोडी रिदू, आथी पुराण वेत्ताओ, मदुर भाशीनी, तेने अर्पणा केवा लाग मित्रो, अहीं आपने समझवू जोईये, के शरीर टकावा माटे, आपनने लागे छे, अन्न, पाणी, अने हवानी जरूर रहे छे, पार्वती ए जे आकरू तप करियू, समयना अभावे, आपने दरेक श्लोक, अने तेनो श्लोकार्थ, अने तेनो भाव समझी शक्ता नथ परंतु, त्रोणे रूतुओमा, एटले के शियालो, उनालो, अने चोमासु, आ त्रोणे रूतुओमा, रूतुओनी प्रतिकुल परिस्थितीनो सामनो करीने, पन पार्वती पोताना संकल्प तरफ आगल वध्या करेशे, आथी आपने एव समझवानू, के जीवनमा आप लक्ष तरफ, आपने लिधेला संकल्प सिद्धीना नेनै तरफ, रूतुओनी कोई असर आपनने आवती न थी, शरी टकावा माटे, जे अनिवार्य बाबतो छे, ते खोराखनो पन पार्वती त्याग करेशे, अने तेना मनमा, शीव अर्थात कल्यानने प्राप्त करवी, ए एकज महनिय उद्देश होये छे, अने तेना माटे, तेनु आगवू समर पन, ए आजना समय मा, अपनने सवने, आवी मांगलिक बोध प्राप्ती करावे छे, एमा कोई बे मत न थी. पार्वतीनू जे तपश्चरण छे मित्रो, एमा थी आपणने जे बोध प्राप्ती थाई छे, एमा आपणे समझवानू छे, के सहन शिल्ता, अने लक्ष सिद्धी माटे नी जो आपणी धगश होय, तो नाजुक शरीर, जे पार्वतीनू सुकोमन शरीर छे, जेनू वण कालीदासे पाँचमा सर्ग मा करिऊ छे, तेनी कोई मर्यादा आपणने नड़ती न थी, हवे पाँचमा सर्गनों आगलनों जे प्रसंग छे, तेमा ब्रह्मचारी जे स्वयम, शीव ब्रह्मचारीनू रूप लईने आवे छे, अने पार्वतीनी कसोटी करवाने माटे, त पार्वती ना तपनु प्रयोजन शूँचे ते जानवाने माटे स्वयम शिवना स्वरुपमा ब्रह्मचारी अनेक प्रकार्ना तर्क वितर्क करे छे। आचरोचोने कारण के धर्मनु आचरन करवामा शरीरज मुख्य साधन छे। आगल कालिदस कहे छे अनेन धर्मह सवीशेशम अध्यमे त्रीवर्ग सारह प्रतिभाती भावह। हे उम्दा विचारवाली पार्वती त्रीवर्ग अर्थात धर्म अर्थने काममा धर्मज सार रूप छे। पार्वतीना तपनी प्रशंशापण आरीते शिव प्रह्मचारीना स्वरूप मा आविने करे छे। त्यार बाद शिव पार्वतीनी हजीवदू आकरी कसोटी लेवाने माटे शंकरनी निंदा करे छे अने पछी ब्रह्मचारी पोते अंते पोताना स्वरूप नू परिवर्तन करे छे। पार्वतीने शंकर स्वयं ब्रह्मचारीना रूप मा कहे छे के शंकरनू अमांगलिक आचरण छे। शंकर दोश अने अनिष्टनू निधान छे। मित्रों सामान्यरीते ज्यारे यूती पोते पोताना भावी पतीने के जीवन साथीने पसंद करे त्यारे तेनू खांदान तेनू निवास तेनू दैहिक संदरिय बधुज लक्षमा लेती होय छे। परन्तु आई स्वयम ब्रह्मचारी पार्वतीनी कसोटी करवा तेने कहे छे के शंकर ने पोतानू कोई कूल नती, शंकर नाउं कोई निवास थांस पष्ट नती, शंकर स्मशान मा निवास करे छे। तेना दैहिक श्रूंगारोंनू वल्णन करे छे, अने अन्ते ब्रह्मचारी पोते स्वयम केवे छे, के आवा पतीने मिलवी, अने तुशू प्राप्त करीश, जैरे पार्वती तूतो शूब लक्षणोंनों सार छे, आम बन्ने वच्चे महान विशमताओ बतावे छे, अन आकडी कसोटी करे छे, अन्ते सुन्दर श्लोक ध्वारा अपनने अहीं आ समग्र प्रसंग नी बोध प्राप्ती आरिते थाई छे, जैरे शिव पोते मूल स्वरुपमा प्रगाट थाई छे, त्यारे जे श्लोक कालिदास वनवे छे, क्लेश, फलेनाही, पुनननवताम, व प्राप्त करवाने बोध मिलवे छे, अहीं आपने जोवू जोईए, के आपने कई बाबतोंने लगन जीवन माटे महत्वा आप्पू जोईए, व्यक्ती, पोते, रदैथी, कल्यानकारी, उम्दा विचारो वालो होई, तो आपनु जीवन मांगल्य, दामपत्ती जीवननों मांगल्य, ए आपनने मले छे, चारे आश्रमो मां, मनुस्मूती मां पण वर्णा वेलू छे, के ग्रुहस्त आश्रम बहुज महत्वानों छे, मां बाईय संपतीने, शारिरेक साउंदर्यने महत्वा आपिये, तो क्यारेक जीवन साथीना निणई मां, आपने भुल भरेलू पगलू भरीये छे, एम स्पष्ट जणाई छे, व्यक्तीनू आंतरीक साउंदर याज, अंते, कल्यान तरफ लई जाये छे, एबो, पर मोत्त जो विहंगाव लोकन करिये, तो कालिदास नी काव्य शैलीनी कितलीक विशिष्ट ताओ पण, आपने नजरे पड़े छे, अपने सव जानिये छिये, के कालिदास वैदर्भी रीती, एटले के शैलीनो स्वामी छे, प्रसिद्ध उक्ती, जे कालिदास माटे छे, प्रुत्त वती, श्री कालिदासं वरम, वैदर्भी कविताये, स्वयम कालिदास ने, पोताना वर तरिखे पसंद करियो, तो पांचमा सर्गना भाववाही श्लोकों मा, आपने प्रत्तिक श्लोक वांचता वांचता, एक रस प्रवाह मा, निमग न थाई जवाये छे, एमा कोईज बेमत न थी, तो वैदर्भी रिती नो, शैली नो, सुन्दर प्रयोग पांचमा सर्गमा थायो छे, कालिदास ए प्रकुती नो कवी छे, ते पन आपने जानिये छे, अने मित्रो विशेश उल्लेखनिया छे, के कालिदास ने प्रकुती ना रौद्र स्वरुपनो न परन्तु सौम्य स्वरुपनों वर्णन करवूज, खुबज प्रिया हतु, अहीं उदाहरान तरिखे, पार्वती तपस्विनी होवा छता, व्रुक्षों उचेरवानों जे अनेरों उच्सा छे, ते बतावे छे, कुमार संभवम, एटले प्रकुती अने प्रतीभानू सौ कालीदास ने करवू बहुज गमे छे, कालीदास नी दरेक क्रूती, जे नाटक होई के काव्य होई, तेमा मानव मन्ना उंडा अवगाहन करवानों कालीदास ने शोख रयो छे, अहीं कालीदासे ब्रह्मचारिये ज्यारे स्वरुप परिवर्तन कर्यू, त्यारे ते समय पा तीरा कुराली तेव सिंदू हु, शैला धिराज तनया नययोन तस्थो, जारे शिव ब्रह्मचारीना स्वरुप माथी मूल रुप मा प्रगट थाया, अने पार्वतीने जारे कल्यार्नी प्राप्ती थाई छे, त्यारे पार्वतीना मनोभावो केवा हता, तेनो वणन करता काली दास कहे छे, मार्गमा परवतना नडतर नेली धे, आकली बनेली नदीनी जेम, पार्वती जैपन ना शकी, अने उभीपन ना शकी, शैला धिराज कने तनया नययो न तस्थो, आ द्वारा पार्वतीना मनना सुक्ष्म मनोभावोनु वणन काली दासे खुबज अनदर रिते करियु छे, काली दास व्यंजना नो पण कवी छे, काली दासे कुमार संभवममा रचेला, पांचमा सर्गना तेरमा श्लोकमा, पुनर ग्रहितुम, शब्द द्वारा, व्यंजना करवामा आवी छे, अहीं सर्गनी प्रारंभ माज, काली दासे निर्देश पोतानु तप छोडशे अने तेने विलास भरी चाल अने नयनो जे जे एने हरणाओनी पासे थापन तरीके मुख्या हता ते पोतानी विलास भरी चाल अने नयनो ना कटाक्ष फरी मूल अवस्थाने पाम शे कालिदासनी उपमा कालिदासनो अर्थांतर नयास अलंकार एमा पन अवचित्य अने मनो हारीता छे पाँचमा सर्गना प्रसंगो नू अपड़े अवलोकन करिये पाँचमा सर्गना शलोको नू अपड़े जो सुक्षमेक्षिका अभ्यास करिये तो उदाहरन तरीके पाँच पाँचमा सर्गनों सूर्तालीस मोशलोक, पाँचमा सर्गनों अड़तालीस मोशलोक, पाँचमा सर्गनों बावन मोशलोक, पाँचमा सर्गनों एकसट मोशलोक, पाँचमा सर्गनों 85 नाशलोक मा सुन्दर उपुमाओ वणवामा आवी छे, अने त्यारे उपुमा काली दा असस्य ए आपने सुन्दर रिते चरीतार्थ थतु जोवा मले छे। शुंगार रस छे परंतु पार्वती ना वणनमा शांत रस ब्रह्मचारी नी वक्रोक्ती कटाक्ष अने मश्करी भरी उक्तियों मा हास्य रस ब्रह्मचारी बटू मटी शंकर बने छे तेमा अदभूत रस नो प्रयोग कर्यो छे। इतले के आ तमाम रसोनू सम्मिश्रन करीने पोताना काभ्य प्रवाहनू निर्वहन काली दासे खूब सुन्दर मौली करीते कर्यो छे। कोई एकज रसमा जो काभ्यनू सर्जन करवामा आवे एक गमेतेटलू रसा स्वाधन करी तो अपन एमा रसक शती सर्जवानी शक्यता रहेली छे। पन काली दासे मुख्य रसने श्रूंगार रस तरीके लई अन्य रसोनू सम्मिश्रन करीने सुन्दर मनो भावो पार्वतीना अने शियुना वणण व्याचे। त्यार पचीनो मुद्धो अगत्यनों छे पात्र योजना। आपने जानिये छे तेम कुमार संभवमनू कथावस्तु दिव्य छे। परन्तु मात्र दिव्य कथावस्तुनू आलेखन करीने काली दासे पोतानी कलमने अटकामी नथी। आ दिव्य पात्रो मां मानूशी भावस्तु ने पन बताव्या छे। आरेवस्तु आलेवस्तु वावस्तु एव्य।